नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करने जा रहे हैं बच्चों के सिर पर डैंड्रफ अर्थात रूसी हो जाना। बच्चों के सिर में रूसी होना यह कोई आम बात नहीं, अक्सर यह तभी होता है जब बच्चे की सफाई का ध्यान नहीं रखा जाता है। कभी-कभी बच्चे को रूसी से संबंधित रोग भी लग जाते हैं, तब भी यह हो जाती है। आज हम अपने इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं यह रूसी क्या होती है, क्या बड़ों की तरह बच्चों को भी डैंड्रफ होता है, क्या बच्चों में डैंड्रफ या रूसी एक आम समस्या है, बच्चों में डैंड्रफ के क्या-क्या लक्षण नजर आते हैं, इन सब टॉपिक पर बात करेंगे। वीडियो शुरू करते हैं। असल में बड़े होते बच्चे की त्वचा काफी संवेदनशील होती है और बाहरी बैक्टीरिया अर्थात जीवाणु के विरुद्ध लड़ने में वह अपनी इम्यूनिटी विकसित कर रहा होता है। ऐसे में बच्चे काफी जल्दी छोटे-मोटे रोगों की पकड़ में आ जाते हैं। बात करते हैं डैंड्रफ क्या होता है। त्वचा का एक रोग है जिसे कहते हैं सेबोरेहिक डर्मेटाइटिस। डैंड्रफ इस रूसी का शुरुआती रूप हो सकता है। किसी भी व्यक्ति या बच्चे की त्वचा पर, खासकर सिर के बालों की त्वचा पर या भौहों की त्वचा पर या पलकों की त्वचा पर एक पतली सी पपड़ी जम जाती है जो सफेद छोटे-छोटे से गुच्छों के रूप में नजर आने लगती है। वैसे यह हानिकारक नहीं होती है, परंतु इसमें खुजलाहट की समस्या काफी ज्यादा होती है, जिससे खुजाने पर त्वचा लाल हो सकती है, जलन हो सकती है। अगर इसका इलाज समय पर नहीं किया जाता है तो इससे बाल झड़ने की समस्या हो सकती है। बच्चों के सिर पर बाल कम आते हैं, इसलिए बच्चों का ध्यान खासकर रूसी के संदर्भ में रखना काफी जरूरी होता है। बच्चे की पर्सनैलिटी खराब हो सकती है, बच्चे के सिर पर बाल कम हो सकते हैं तो पर्सनैलिटी इतनी अच्छी नहीं लगती है। अगर आप यह समझते हैं कि बच्चों को डैंड्रफ नहीं होता है तो यह आपकी गलतफहमी है। बच्चे और बड़ों को देखकर डैंड्रफ नहीं होता है, बल्कि उसकी आवश्यकता की पूर्ति कहीं से भी होती है तो वह हो जाता है। सिर में अधिक सूखापन या फंगल इन्फेक्शन के कारण भी यह हो जाता है, बालों को बेजान कर देता है, बाल गिरने लगते हैं। क्या बच्चों में डैंड्रफ एक आम समस्या है? तो हम बता दें, बच्चों में ही नहीं बल्कि इंसानों में भी रूसी एक आम समस्या है। यह खासकर बच्चों में बच्चों के पोषण और उसकी सफाई सही ढंग से नहीं करने के कारण होती है। अगर इन बातों का ध्यान रखा जाए, अगर बच्चे का खान-पान सही हो, उसके बालों की सफाई नियमित रूप से होती रही तो यह समस्या नहीं आती है। छोटे बच्चे को पोल्यूशन भरे वातावरण में भी नहीं जाना चाहिए, इससे भी यह समस्या होती है। बात करते हैं डैंड्रफ के लक्षण क्या-क्या होते हैं। दोस्तों, आपको क्या लगता है, रूसी सिर्फ सिर के बालों में ही होती है, उसकी त्वचा पर ही होती है? यह एक रोग है और त्वचा का रोग है। यह शरीर के किसी भी हिस्से में लग सकती है, बस बालों में यह खासकर अपनी परत बना लेती है, यह आपको नजर आती है, वरना यह शरीर के किसी भी अंग पर, किसी भी त्वचा पर हो सकती है।
अगर आपको दिख रहा है कि बच्चे की त्वचा सूखी है, परतदार त्वचा है, तो यह डैंड्रफ का एक लक्षण होता है। खासकर ठंड के समय यह काफी ज्यादा नजर आता है। अगर आपको लगता है कि माथे, कान, चेहरे की त्वचा सूख रही है, रूखापन है या हल्का सा मलने पर एक पतली सी परत निकल आती है, तब भी यह डैंड्रफ का ही लक्षण माना जाएगा। अगर बाल लगातार झड़ रहे हैं और बाल कम आ रहे हैं तो यह रूसी की वजह से हो सकता है। त्वचा के जिन जिन हिस्सों में हल्की सी लालिमा दिखाई पड़ती है, यह भी डैंड्रफ का लक्षण माना जाता है। अगर स्कैल्प अर्थात सिर और शरीर के किसी भी हिस्से की त्वचा चिकनाहट भरी है, तब भी यह डैंड्रफ का ही लक्षण होता है। तो यह कुछ डैंड्रफ के लक्षण हैं जो सिर के बालों की त्वचा पर ही नहीं बल्कि शरीर के किसी भी हिस्से में आपको नजर आ सकते हैं। तो समझ लीजिए यह डैंड्रफ की शिकायत है।
दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आप हमसे इस टॉपिक पर बात करना चाहते हैं या अपनी कोई बात रखना चाहते हैं या हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से अपनी बात रख सकते हैं। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। धन्यवाद।